एलो फ्रेंड्स, LGR स्टेडी के यूटूब चेनल में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तो जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि बिहार पॉल्टेक्निक के बिहार पारामेडिकल का जो रेंक कार्ड है वो जाड़ी कर दिया गया है और जाड़ी करने के बाद बहुत सारे बच्चे जो है अलग-अलग कंफिजन में पढ़ चुके हैं और बच्चे पूछ रहे कि सर रेंक कार्ड तो आ गया अब एडमिसन के लिए आगे क्या करना होगा चली शुरू करते हैं बिना टाइम गमाई इस वीडियो को सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि आपका रेंक का डा चुका है सभी कर रेंक सो कर रहा होगा ठीक है इस तरह का आपके पास भी होगा अब सबसे पहला step क्या होगा आपको बता दे कि आपका date जारी किया जाएंगा JAMES PK लेना चाहते हैं और कौन सा ब्रांच लेना चाहते हैं मेकेलिकल, सीबिल या फिर कौन सा या फिर जो भी आपके कूर्स है कौन सा कूर्स करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको कॉलेज का कुछ ऑप्सन देना होगा और आपके कुछ ब्रांच जानिक जिसको हम ट्रेड भी कर सकते हैं उसका क्या करना होगा उप्सन देना होगा जैस बच्चों को उसके बाद choice filling कर देने के बाद आपको पताना चाहिए की merit list जारी किया जाएगा first merit list second merit list 3rd merit list तक जारी किया जाता है उसके बाद fourth merit list का कम chance होता है तो माली जे की first merit list जारी किया गया उसमें आपका नाम आ गया ठीक है तो first marriage list जो है जैसे ही जारी किया जाएगा अगर उसमें आपका नाम होगा तब आप क्या करेंगे तो आपको जो है first marriage list जो जारी किया जाएगा अगर उसमें आपका नाम होगा तो आपके नाम से जो है allotment letter जिसको हम allotment order काते हैं allotment order जो है आपके नाम से आजाएगा नेट पर आप वहां से डाउलोड कर पाएंगे और उसी एलाटमेंट ओडर में आपको कॉन सेलिंग सेंटर का कॉन सेलिंग सेंटर का नाम लिखा गया होगा कि हाँ आपको कॉन सेलिंग के लिए कहां जाना है ठीक है तो अगर आपके डिस्टिक में हो जा तो और बले बले है ठीक है तो कौन सेलिंग का जो है वहाँ पर आपको क्या करना होगा जाना होगा कौन सेलिंग के लिए कौन सेलिंग में आपको क्या लेकर जाना होगा तो कौन सेलिंग जो है आपका जो एलाटमेंट और में जो भी कौन सेलिंग सेंटर लिखा होगा तो अपने कौन सेलिंग सेंटर पर आपको कौन सेलिंग करवाने के लिए जाना होगा इसमें आपको अपन लगने वाला ठीक है तो सारा document आप लोग तयार कर लिजेगा ताकि जैसे ही आपका ये हो तो आपको उस टाइम पर document खोरिना ना पड़े तो सारा document लेकर कि आप counseling के लिए जाएंगे counseling center पर वहाँ पर आपका पूरा document बेरेट बेरिफाय किया जाएगा देखा जाएगा हो हाँ सही है या गलत सब पूँठ किया जाएगा चेक करने के बद आपको admission letter दे दिया जाएगा एडमिशन No matter में क्या लिखा होीगा admission letter में वहाँ पर आपको लिखा होगा जो भी branch 곡 को मिला है वह branch लिखा आपको ठीक है अब admission letter लेकर के आप आ जाएंगे उस college में जिस college का नाम admission letter में हैं अब उस college में admission के लिए जो भी जैसे CLC है या फिर जो भी कागजात है वो document जमा करके रुपया जमा करके आपको क्या करना होगा admission ले लेना होगा तो ये सारा प्रकिडिया है आसा करते हैं कि आज का जानकारी आपको अच्छा लगा होगा जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अधिक सदिक अपने दोस्तों में share कर दीजिए और admission संबंदित सारा जानकारी आप लोगो time to time इस पर दिया जाएगा ये टू जेट सारा का सारा जानकारी तो आप लोग जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा thank you so much मिलते हैं आगले वीडियो में